है एलो फ्रेंड्स आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिबार यूट्यूब चैनल फ्रेशर क्लासेस में तो जैसा कि हम लोग प्रिवियस येर का प्रैक्टिस से नमर दो हजर ताइस मैथ का प्रैक्टिस से नमर 6 कर रहा है तो उसका दो प्रैक्ट दो पार्ट संख्यां कि अत्या का दसमलब पर सब्सक्राइब तो कोई वास नहीं आपको एक संख्या टिया वायाय है यह आपका कैसे संख्या है तो पल्य है संख्या परिमाए संख्या वो संते इसको अटे के फॉर्म में लिख सकते तो यहां लिखा हुआ गाराक तो यहां पर देखते हैं तो प्लूर्ट पूछा थू संव粹 परसार मालव दीसम पॉच्छा sasr की51 परसार कितने स्थान के बाद रूउख जाएगा तो देखे एकKYD बाहर ले लेते हैं तो यहां पर 2 का पावर 3 गुना 5 के पावर 3 ठीक है तो 43 भाई 2 और यहां पर हो जागा 10 पे पावर 3 तो 43 भाई 2 गुना में 10 10 10 यहीं होता है अब 43 को काड़ दीजिए तो 2 से पावर 1 से और इतना बाड में तो यहा पर 10 10 10 10 यहां से जिरो हो एकति यह0 तो टू 15 कितना तो देखे 61251 दो 3 14 इंदे weirdnam देखेंड दस्म पर सहर पूछे दस्टल पर कितने अस्थानों के बाद रूख जाये कर तो कितने एक दो तो आपका सी राइट हो जाएगा देखिए न चार अस्थान बाद आया ने दसमलाव यहां पर उगान है तो इस तरह से लोग निकाल सकते हैं पता कर सकते हैं कि कितने अस्थान के बाद दसमलेव पर सा रूख जाएगा आगे बढ़ते हैं एक वर्ग के छेतरफल का उसके वि इसका जो क्या बहुलता है बहुजा जो है इसको मालने तो यह है ठीक है तो यह आपका वर्ग है तो एक वर्ग के छेतरफल तो इसका पहले वर्ग का इस वर्ग का अगर आप छेतरफल निकाल हो गए तो क्या आगा a side गुणा में side और इसको बोलते हैं भुजा गुणा में भुजा यहीं फोर्मुला ऊता है तो भुजा माने गुणा हमें ए तो हमारा क्या हो गया स्कॉयर हो गया एक वर्ग के छेतरपल का उसके विकर्ण पर बने वर्ग अब पहले वर्ग का यह वर्ग का छेतरपल आ गया स्कॉयर ठीक न तो हम इसका आ गया हमारा इसका छेतरपल गया स्कॉयर तो थोड़ा सा याद रखेंगे कि पहले इसको लेते हैं वर्ग वर्गुवान का चेतुर्पल करें यह स्क्वारण अब क्या बोल रहा अब देखिछ में फेमें रेज कर लेताु आप इसमें ट्विस्ट ऍेर्षी स्ट whereby is इसका विकर्न अब कर्न जो है विकर्न का इसमें यहां पर किया responsible है यह बन नभवेख ढिरीиться तो बंव का है विकर्न क्या होगा इस वर्ग का तो क्या है यह नभवे डिग्री के इधर बहला साइट क्या होगता कर्ण कहला नहींग तो है hypotenuse वर्ड कब那就 में एक ख़ड़ा है तो हैपोटेश बराबर क्या होता थाall पी-पार perhaps विए must तो यहां थो हैご हमारा क्या है कि स्कॉएड म्रश bigger मारड ऑसकौइर तो टूवें इसकॉएर होगा तो च यहां पर रूट है把它 के इसकॉएर हमिलेंगे कि आगा-व रूट हो जाएगा, यहां से square हट जाएगा, तो क्या बचेगा, root to double a गुणा में a है, तो single a निकल के बाहर आएगा, तो root to a हो जाएगा, तो हमारा यह जो विकर्न है, यह जो हमारा यह जो हमारा विकर्ण इसका वहल्य आया रोट टू ए आया इसका ठीक है आप देखिए यह आ गया फिर से इसको रेज करना होगा क्योंकि जैसे जैसे कुश्चन बोल रहा है उसे उसे हम लोग चल रहा है आप क्या बोल रहा है इस पर आप इस पर बोल रहा है क्या कि विकर्ण पर बने वर्ग के अब विकर्ण पर जो है न एक वर्ग बनावा है वनलोग इस पर फिर से वर्ग बनावा है इस विकर्ण को लेकर वर्ग बनावा है इस विकर्ण को लेकर ऐसे वर्ग बनावा है ठेक न तो इस विकर्ण का अगर वर्ग का छेत्रफल बताइए तो । विकर्ण पर बने वर्ग का छेत्रफल क्या होता है भूजा में गुना भूजा तो यहां पर क्या है रूट टू ए गुना में रूट टू ए तो रूट टू रूट टू और यहां पर ए का स्कॉयर तो क्या अगर टू ए स्कॉयर हो गया तो वर्ग पर जो विकर्ण पर जो वर्ग बनाता है उसका हमारा छेतरफल आ गया तू ए स्कॉयर अब इसी का क्या बोला अनुपात बोला ह तो इसका अभी हम तो अनुपात यहां से आप कर लते हैं तो यहां पर बोला है पहला वर्ग का तो वर्ग पर्थम वर्ग और इसको माल लते हैं वर्ग 2 इसको माल लते हैं वर्ग 2 तो वर्ग 2 का अनुपात तो पहला का कितना यहां पर देखिए आद दूसरा का क्या निकाले टूए स्क्वार्ट से स्क्वार्ट खत्म तो वन वाय तो क्या निकला वन अनुपाथ दो तो आपको जब समी करन के लेखा चित्र एक दूसरे के समनांतर होते हैं तब समिकरन का कोई हल नहीं होता है नहीं होता है तथा समिकरन प्रस्पर विरोधी होता है विरोधी कहने का मतलब इन कंसिस्ट नेचर का होता है ठीक ना इंकंसिस्टेंट होता है विरोधी होता है तो यहां पर वह तो पुछा है जिस समांतर जुग में लेखा चित एक दूसरे क्या हो समांतर हो उसे कहते हैं क्या विरोधी ऑपसट डी राइट हो जाएगा ठीक है मैंने आपको पूरा सेंटेंस लिख दिया एक तरह का परिभासा आगे बढ़ते हैं इतना का मान बताना है तो कोई नहीं रूट 6 पुलस रूट 6 पुलस रूट 6 पुलस यह आपको क्या हो रहा है चलते जा रहा है ठीक ना एक तरह का यह इसको बराबर मान लेते हैं एक्स तो किसी एक के बराबर माने तो हम देखिए रूट 6 पुलस एक्स बराबर हम क्या मान लिए x मान लिए यहां किसी के भी बाराबर मानेंगे तो अब इतना बराबर x मानने रश सकते हो ठीक है अब दिखें इस root को उधर बजागते है तो 6 प्लस x यह हो जाएगा x square ठीक है अब x square minus x minus 6 equal to 0 ठीक है अब करोगे a और c को गुणा करो a के जगा यहां 1 है और c के जगा 6 है तो 1 गुणा 6 कितना होगा 6 6 को ऐसे तोड़ना है कि वहाँ पर क्या हो जाएगा minus 1 पूज़े तो तीन में अगर plus 1 करें तो हमारा कितना minus 1 आ रहा है इसमें ख़ली x गुणा कर तो यहां x square minus 3 x plus 2 x minus 6 equal to 0 x common लेंगे तो x minus 3 plus 2 x minus 3 equal to 0 ठीक है तो x minus 3 equal to 0 और x plus 2 equal to 0 ठीक है तो यहां से देखोगे तो x बराबर 3 आएगा यहां पर देखोगे तो x बराबर minus 2 आएगा तो आपको value जब भी लेना है क्या लेना होता है पलस वाला लेना होता है ठीक न तो यहां पर आपका option d right हो गया minus वाला value हम लोग कभी भी नहीं मानने देते तो आपका option d right हो गया तो इतना का value क्या हो जागा positive अगर घनात्मक लेंगे तो 3 आएगा इसको x बराबर माने है तो किसी एक को रख के उतना बराबर हम क्या मान सकते हैं क्योंकि repeated है तो कहीं से भी हम इतना बराबर इसमें x मान के जिसको हमाने है x बराबर में पूरा को तो उसको करिएगा solve आपका एक equation बन जाएगा quadratic equation का middle value निकालने आप लोग पढ़े होंगे तो यह नहीं पढ़े तो यहां मैं करबा रहा हूँ तो आपको कुछ याद आएगा तो आप कर सकते हो ठीक ना तो आप इस तरह से इसका solution लगा सकते हो आगे बढ़ते हैं 400 रुपया अंगेत मूल के एक खिलोना गाड़ी को 8% के 2 करमिक बट्टे पर बेचा गया यदि दुकान 16% के अकेली बट्टा के घुसना करे तो उससे होने वाली हानी होगा देखे यह कुछ न क्या कह रहा है यह बोल रहा है कि MRP आपको किसी खिलोना का 400 है ठीक ना और उस पर है न 8% करमिक बट्टे पर बेचा गया मतलब दो डिसकाउंट दिया हूगा D1 भी दिया हूए 8% और एक और डिसकाउंट दिया गहाँ 8% 2 डिसकाउंट दिया गहा उसको 8% अब इस पर अगर उसको बेचा जाएगा तो इस पर अधार पर SP कितना हो जाएगा तो हम जानते हैं 400 गुना में इसका फॉर्मूला हम लोग जानते हैं कि SP निकालने के क्या होता है MRP गुना में 100 में माइनस D1 फिर 100 में माइनस D2 डिवाइड़ बाइ 100 यह होता है तो SP MRP केतना है 400 गुना आप देखिए एक सो में आठ डिवाइड़ बाइड़ यह फिर एक सो में आठ डिवाइड़ बाइड़ इतना तो SP बढ़ावर केतना होगा 400 गुना इसको घटा होगे तो 2 और यहां पर 9 फिर यह 9 फिर एक दो जिरू दो जिरू खतम तो यहां बचा यहां पर सिर्फ 4 होगा क्या है कि यहां से काट देते जो जिरू अब इसको अब गुना कर लोगे थोड़ा ठीक है थोड़ा बड़ा हो जाएगा लेकिन गुना करोगे तो आपको कितना आजाएगा आपको यहां पर वैल्यू आने वाला है थीरी एट पॉइंट पॉइंट फाइप सिक्स ठीक है इतना आपको रूपिया आ जाएगा मतलब इतना रूपिया में इस दो बट्टा देने पर जो इसको सेलिंग प्राइस बना वह आपका ये बना ठीक है तो यह बना इस अधार पर यहाँ पर हम लिखे देते हैं इस अधार पर सेलिंग प्राइस कितना हो रहा थिरी एट पॉइंट फाइप शिक्स रूपीज बना अब आगे थोड़ा देखते हैं अब हम लोग क्या करते हैं कि यह चोड़ देते अब आगे बढ़ते हैं यदि दुकानदार आट परसेंट दो बट्टा ना देकर 16 परसेंट के एक अकेली बट्टा के घुस्ना कर दे आप क्या बोल रहा है कि MRP फिर से अगर वह वही रखे अब बट्टा सिंगल बट्टा मतल पर बेच देता है तो फॉर्मूल आपको पता ही है कि SP निकालने के क्या होता 400 MRP गुना में 100 में माइनस एक बट्टा उस समय दो बट्टा दिया था आठाट अब इस सिंगल बट्टा 16 परसेंट पर बेच देना चाहता है तो SP ब्रावर यह 0 से यह 0 खतम चार गुना में इस 1733 ,ंहें होगा यह आगे इतना रूप्या , अगर सिंगल बट्टा 16 रूप्या का दे दे تو उसका कितना आ जाता है कितना selling्ट प्राइस बनता है 336 पर गुंढ़ अगर डवल बट्टा दे रहा था तो इतना पर बेच रातया और सिंगल बट्टा दे रहा तो इतना पर बेच आप से तो कितना हानी हो रहा है तो हानी हो रहा है बड़ा है आपका यह और यह आपको 336.500 घटा दोगे तो क्या निकलेगा यह आपका निकलेगा 56.2 और यहां से खतम खतम तो इतना रुपया का उसको क्या हुआ हानी हुआ हा जब सिंगल बटटा पी बेचेगा तो इसको 2.56 मतलब 56.56 का हानी हो रहा है तो option आपका right बी होगा तो श कर इसके मतलब आपको double की से स्थे तोरके दोगे तो आपको फॉर्मूला भी सिखना है ठीक न क्योंकि आपको फॉर्मूला याद रहेगा और मैं ट्रिक बताने जाओंगा तो आप ट्रिक नहीं लगा सकोगे कुश्चन अगर घुमा देगा तो कि आगे बढ़ते हैं किसी तीछी के । कि MARY कूनो का मापों का योग इतना है तो तीन कौन किसी तृभूड बना लेता कोई वी तिरूच उसका तीन कौन क्या यह पर देखी हैं तीनों कोन एक कोन बी कोन S कोन को जोडते हैं तो कितना बनता है 180 degree बनता है तो option D right हो गया देख रन बहुत छोटा छोटा कुशन पुशता है आगे बढ़ते हैं संद्वी बाहुत त्रिभूज का परिमाप इतना मीटर है और इसका आधार परतेक समान भुजाओ से 30 cm छोटा है तो त्रिभूज का छेतरफल बताईए बता देगे इसको तो तोरण डो कर लिदेएँ घर आए यह आपका तिर्भूज मान लेडिये एय है बी है सी है अब तिर्भूज का क्या बोल रहा है ये सम बाहू तरिपुज़ है बाएबर हो गया तो सम बाहू तरिपुज़ की परिमाप को बोलते है पैरी मीटर वो आपको दिया हुआ 3.6 मीटर ठीक ना ये दिया हुआ है तो कोई बात नहीं यह दिया हुआ है और बोल रहा है इसका आधार इसका आधार परतिक समान भुजाओं से 30 cm छोटा है तो 30 cm छोटा है ठेक न तो मान लेते हैं कि यह x और यह x ब्रावर तो उससे यह वला जो आधार है यही तो यह वला जो भाग है यह 30 cm उससे छोटा है 30 cm छोटा है ठेक न तो 30 cm हम लोग क्या कि उसको छोटा बना दिए तो अब देखिए आगे बाद में पढ़ेंगे अब हम लोग क्या करते हैं पहले भुजा पता कर लेते हैं तो परिमाप तो आपको दिया हुआ है, तो परिमाप दिया हुआ है, तो परिमाप बराबर क्या होता है, तीनो का सम, तो परिमाप बराबर यहां पर 36 दिया हुआ है, तीनो का सम, यह पलस ने तो ऐसे लिखते हैं, परिमाप क्या होता है, एक्स माने, तीनो भुजा का सम, यह X-3 equal to आपको दिया वह कितना 3.6 ठीक ना तो और यहाँ पर याद रखेगा यहाँ पर भोल दिया है कि यहाँ पर यह दे दिया है 30 cm छोटा है सब को क्या करेंगे cm में बदल लेंगे 30 cm तो एक मीटर में कितना 100 cm होता है एक मीटर में 100 cm तो यह जो है परिमाप जो है 3.6 मीटर में तो इसको cm बनाने के लिए क्या करना होगा 1 मीटर में इतना तो 3.6 मीटर में कितना तो 100 गुना में 36 होगा एक 010 से 0 खतम तो यहाँ पर 100 से गुना करेंगे एक 0 नीचे है तो यह कतम से यह तो कितना हो जाएगा 36 0 यहाँ पर 3x माइनस 30 3x बराबर कितना हो जाएगा 36 0 पलस 30 तो यह हो जाएगा 390 तो आपका जो है यहाँ पर 3x आए तो x कमान कितना निकलेगा तीन से काड़ देंगे 130 आएगा तो आपका x कमान इतना निकला तो इसका मान मतलब कितना है 130 इसका भी मान ए 130 अब इसका मान कितना निकलेगा 130 में माइनस 30 करेंगा तो कितना जाएगा 100 ठीक यह थोड़ा ही रेज कर देते नीचे वाला तो तीनों भूजा निकाल लिए तिरभूज का सम्दु भावी तिरभूज का तीनों भूजा निकल लिए हमारे पास आप क्या करना इसको यह पूरा निकालने के बाद आप आपको बोल रहा है कि तिरभूज का छेतर फल यहां पर बोल रहा है आपको तिरभूज का छेतर फल निकाल लिए तो तिरभूज का छेतर फल निकालने के लिए हमको क्या करना होगा हाइट निकालना परे क्योंकि हाइट निकलेगा तभी न तिरूज का फॉर्मूला हम क्या होता हाप गुना बेस इंटू हाइट होता है बेस तो हमको पता चल गया ठीक है आधहार जो है आधहार हमको पता चल लेकिन हमको उंचाई चाहिए होगा क्या चाहिए होगा उंचाई तो उंचाई हमको इसका वेल्यू यह जो इसका वेल्यू त्रिभूज का 6 त्रुफल बराबर क्या होता है हाफ को नामे base into height तो हाफ base हमारा कितना है 100 अगुना में height हमको पता नहीं है यही न तो height निकालने के लिए क्या है यहाँ पर हम माल लेते हैं एक value यहाँ पर value माल लेते हैं D यहाँ से यहाँ पूरा जो था वहाँ था कितना था 100 तो 100 था तो आधा यहाँ पर कितना होगा इसका आधा यहाँ आधा यहाँ 50 होगा तो यह 50 और यह 130 यहाँ पर 90 तो यह हो गया कर्न इधर बला तो hypotenuse से हम देखेंगे तो H बराबर H स्क्वाइर बलाबर P स्क्वाइर पलस B स्क्वाइर तो H तो हमारा 130 का स्क्वाइर है बराबर P हमको निकालना ही है अब B हमारा क्या है 50 है तो 50 का स्क्वाइर तो यहाँ पर 16900 बराबर P स्क्वाइर पलस 250 यही होगा और एक 0 तो हमारा P क्या निकलेगा 16900 में 2500 करना होगा तो 00441 यह बना P square बढ़ाबर तो P का मान कितना हैगा अगर इस पर root चड़ेगा तो बार है और यह 0 तो मतलब 120 तो हाइट जो निकला ही इसका value वो कितना निकला 120 दो से इसको काड़ दो कितना बार में 50 बार में अगुना करो तो 0 पचकांच 10 दो 0 दो 0 पचकांच 10 और 5 एक 6 मतलब इतना 6 रुफल कितना है इतना meter square इसक्वाइर कि छेत रुफल क्या आगे हमले इतना meter square तो छेत रुफल लेकिन इतना meter में आपको यहां पर पुछा यह तो आपका पूरा आया centimeter square में मीटर में निकालने के लिए सौरी यहां पर थोड़ा सा यह आपका यह जो छेत रुफल आया वो छहे हजार centimeters atrocities meter अंब निकाले कहां करेंगा में इक में इसको कि तो कि आप सो से भाग देंगे तो साथ से नहीं मतलब कितना बाग देनाा को सिअन् eerste कि एक मीटर में होता है सो सेंटीमितर है हमको सेंटीमितर कि में जाना मीटर में तो किसे भाग देना का वन वाई हंडेट से लेकिन क्या स्क्वाइर है तो इस्क्वाइर को मतलब 2 से किये तो और 2-0 ये बना 100 गुना में 100 तो यहां पर 4-0 3-0-3-0 खतम तो बचा 6 divided by 0.6 मीटर स्क्वाइर समझे होंगे जगा थोड़ा कम पर जाता इसलिए लेकिन मैं समझाने का पूरिया परयास करता हूं तो आपका छेतरफल जो इस त्रिफुच का दियावा वो निकला 0.6 cm तो अप्रोच पकड़ना होगा आपको मीटर और सेंट अगर वो चीज करते हुए जाओगे तो आपका प्रस्ण स्वाल्व हो जाएगा तो यह आपका लास्ट कुश्यन था यह वीडियो को मैंने तीन पार्ट में लोट किया अप लोट किया हूं यूट्यूब पर तो आप लोग जो भी बच्चे तैयारी अच्छा से कर रहा है तो तीनो वीडियो प्लेइलिस्ट में जाकर देखे मैं पार्ट वन पार्ट वू पार्ट थी कर दूँगा सेट वाइज तो सेट यह आपका था सिक्स नम्मर